पिछले दो साल के अंदर market उपर गई, एक all time high बनाया, फिर नीचे आई, फिर उपर गई, एक नया high बनाया, और फिर नीचे आ गई, और अब दुबारा उपर गई थी, all time high बनाया था, और अब दुबारा नीचे आ रही है, पर अगर हम आपके portfolio की बात करें, तो वो तो लग सबसे पहले ये देख लेते हैं कि Nifty 50 है क्या, तो देखिए आसान भाषा में Nifty 50 इंडिया के top 50 stocks का एक combination है, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि अगर Nifty 50 उपर जा रहा है, इसका मतलब ये है कि इंडिया के top 50 stocks on average उपर जा रहे है, याद रहे सिरफ top 50 stocks, सारे stocks नहीं, अब अगर ह इंडिया की top 50 stocks के अलावा बाकी stock कैसा perform कर रहे हैं, उसके लिए एक index है, जिसका नाम है Nifty Mid Cap 100, जहां पे इंडिया की top 100 medium size company कैसा perform कर रहे हैं, वो हमें ये index देख के मालूम चलता है, और ऐसा ही एक और index है, जिसका नाम है Nifty Small Cap 100, जहां पे इंडिया की top 100 छोटी company क्या कर रह कर ये सोच रहे थे कि इंडिया की सारी stocks अच्छा perform कर रहे हैं, सारे stocks उपर जा रहे हैं, बट ऐसा नहीं था, अगर आप Nifty Mid Cap 100 की stocks देखें, तो आपको अपने portfolio के सारे stocks mostly यहीं पे मिलेंगे, इसी index के अंदर PFC आता है, RBL आता है, Federal Bank आता है, PNB आता है, मुथूट Finance आता ह गोद्रेज, इंडिया, यह सब के सब stocks इसी index के पार है, अब आपके portfolio में तो यह stock है, और आप अपने portfolio की performance compare कर रहे थे Nifty 50 से, अब अगर आप Nifty 50 के stocks दिखें, तो वहाँ पे HDFC Bank हो गया, HDFC, ICICA Bank, Kotec Bank, Reliance, Infosys, TCS, और ऐसे बड़े बड़े नाम, अगर आप ध्यान से सोच तो पिछले दो साल में सिर्फ इनी stocks ने perform किया है, और इसी की वज़े से Nifty बहुत उपर गई है, तो अगर हम अपने portfolio को Nifty 50 से compare करें, तो वो सही नहीं होगा, until और unless आपके portfolio में सिर्फ यह stock है, अगर हम पिछले दो साल में Nifty Mid Cap 100 की performance देखें, तो Nifty Mid Cap 100 2018 के starting से लगातार downtrend म है, इसका मतलब कि इंडिया की वो top company को अगर हम निकाल दें, तो बाकी सारी company बहुत जारा गिर रही है, और इसलिए आपका portfolio rate है, Mid Cap Index पिछले 2 साल के अंदर 27% गिरा है, इसका मतलब on average Mid Cap stocks 27% गिरे हैं पिछले 2 साल के अंदर, और यह है Nifty Small Cap 100, जो पिछले 2 साल के अंदर 41% मतलब आर आधे stock के price हो चुके हैं, अब depend करता है कि आपके portfolio में ज़्यादा Mid Cap stock है य या Small Cap stock है, अगर Small Cap stock जादा है, तो आपका portfolio ज्यादा vert में हो گा, अगर Mid Cap stock जादा है, तो आपका portfolio कम red में होगा, और अगर Large Cap stock जादा है तो शायद आपका portfolio अभी तक थोड़ा ग्रीन में होगा, पर क्योंकि रीसेटली Nifty 50 भी नीचे आने लग गई है तो आपके बड़े स्टॉक भी थोड़ा-फोड़ा गिरना स्कार्ट हो गई है, तो ये रीजन था कि पिछले दो साल के अंदर मार्किट ने तो all time high बनाया मतलब Nifty ने, Sen6 ने तो all time high बनाया, लेकिन overall market पिछले दो साल से गिर रही है और जब तक इन index का trend उपर की तरफ चेंज नहीं होता तब तक बहुत सारे stock उपर नहीं आएंगे, obviously गिरती हुई market में भी कुछ stock अच्छा perform करती है for example, Bata India मिढ के आपका पार्ट है, लेकिन उसने पिछले दो साल में बहुत अच्छा perform किया है तो बिलकुल आप overall गिरती market में भी पैसा कमा सकते हैं लेकिन वहाँ stock चूज करना comparatively जादा difficult है, वहाँ पे आपको जादा stock specific होना पड़ेगा जो की obviously एक थोड़ी मुश्किल स्किल है, अगर आप देखना चाहते हैं कि हमारे portfolio में कौन-कौन से stock है, तो आप हमारी website traderfortomorrow.com पे जा सकते हैं वहाँ जानी के बाद आपको current stock holdings पे click करना है, और यहाँ पे हम हर महीने update करते हैं कि इस time पे हमारे पास कौन-कौन से stocks हैं, इस time पे हमने किन-किन sectors में invest करा हुआ है किन-किन industries में invest करा हुआ है और सबसे important बात इस time पे हमारे पास large cap जाता है या mid cap stocks जाता है हम small caps में अभी invest नहीं करते हैं क्योंकि अभी जैसे आपको मालूम है वहाँ पे favorable conditions नहीं है हम ये page को हर महीने की एक तारीक के आसपास update करते हैं तो आप इस page को actively track कर सकते हैं आपको इस page से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो अभी के लिए तो इतना ही आज के लिए तो इतना ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो जरूर इसको like कर दे अगर पसंद नहीं आई तो आप dislike कर देजे और अगर आपके पास इससे related कोई भी query है तो आप वो comments में लिख सकते हैं हम try करेंगे कि उसका answer as soon as possible कर दे Thank you so much and have a nice day